Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel Panacea for competitive examinations and I am Piyush. तो इस पर्टिकुलर सेशन में हम बात करेंगे आपका यहाँ पे आईसीएआर की तरफ से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन आई है। अभी ये शॉर्ट नोटिफिकेशन है, क्या कुछ चीज़ें इसमें अभी आपको बताऊंगा मैं। जो IARI है जिसमें अभी आपका टेक्निकल असिस्टेंट जो टीए होते हैं उनकी वैकेंसी आई हुई थी। अब ये बहुत ही अच्छे लेवल पे वैकेंसी आई है, इसकी प्रिपरेशन करने में भी मज़ा आएगा। देखो असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं जो कि आपका लेवल सेवन में आता है और लेवल सिक्स में आता है, ठीक है। जो अलग अलग इंस्टीट्यूशंस हैं अलग अलग जगह पे, वो आपकी 391 वैकेंसीज हैं, उसका ब्रेकअप यूआर की 235 है, देन 79, 23, 41, 13 इस तरीके से है। और इसमें जो आपकी बेसिक पे होगी वो 35,400 की होती है और आपका इन द हैंड वो 55 के लमसम पड़ता है लेवल सिक्स में, और लेवल सेवन में आपका ये 62 के लमसम पड़ता है, ठीक है, इन हैंड। तो ये चीज़ें हैं और इसमें बस आपका ग्रेजुएशन की डिग्री मांगी गई है दोनों में ही, बिकॉज दोनों ही असिस्टेंट की वैकेंसीज हैं। आपका हेडक्वार्टर्स में है तो ऑफकोर्स जो हेडक्वार्टर की वैकेंसी होती है उसमें थोड़ा सा अब इसमें कंपटीशन भी ज़्यादा ही होगा। तो देखो अब क्या चीज़ें हैं कि इसमें जो एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप होने स्टार्ट होंगे वो सेवन्थ ऑफ मे से होंगे और ये फर्स्ट जून तक भरे जाएंगे। अच्छा, अभी टेक्निकल असिस्टेंट की जो आंसर की आउट हुई थी, अभी आपको पता है IARI का, ये भी IARI की वैकेंसी है। ICAR जो Indian agriculture research research institutes होते हैं, इनमें ये असिस्टेंट के लिए है, राइट। तो अब इसका जो भी एग्जाम पैटर्न होगा, एक बार जो पूरी नोटिफिकेशन आएगी आपकी सेवन्थ मई को, तो जो पूरी नोटिफिकेशन है यानी कि डिटेल्ड नोटिफिकेशन जो होती है वो आ जाएगी, उसको भी हम एक बार देख लेंगे कि ये एग्जाम पैटर्न किस तरीके का रख रहे हैं, क्या कुछ चीज़ें हैं। और एक बार मैं आपको अभी जो ICAR IARI का फरवरी में एग्जामिनेशन हुआ है ना, उसके क्वेश्चंस भी सॉल्व करा दूंगा। और जब मैं क्वेश्चन सॉल्व कराने की बात करता हूँ तो आपको पता ही है कि उनका हम डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन देख रहे होंगे। जीके क्वेश्चन है तो उसका डिटेल्ड में एक्सप्लेनेशन वगैरह देखेंगे। मैथ भी अभी आपको मैं करा दूंगा बिकॉज अभी अपने पास टाइम है। अब देखो लास्ट टाइम क्या हुआ था ना कि अभी DFCCIL की जो वैकेंसी आई थी मैं उसमें काफ़ी ज़्यादा बिजी था। अभी ही इसका जो CBAT का फाइनल एग्जामिनेशन हुआ है और DFCCIL की दो वैकेंसीज में मैंने पढ़ाया था, जूनियर एग्जीक्यूटिव में और एग्जीक्यूटिव में, जो आपका ऑपरेशंस एंड BD होता है उसमें हमारे टोटल 50% से भी ज़्यादा फाइनल सिलेक्शंस हैं, ठीक है ना। 60% के लमसम जो है टोटल सिलेक्शन है जूनियर एग्जीक्यूटिव, क्योंकि उसमें ज्वाइनिंग हो चुकी है। एग्जीक्यूटिव में आपका 1896 बच्चों का जो है CBAT का एग्जामिनेशन हुआ है, उसमें से हमारे 800 प्लस सिलेक्शंस गए हैं और मैंने सारी की सारी चीज़ें दिखाई हैं। तो देखो अच्छे से आपको जब पढ़ते हो ना तो चीज़ों को बहुत अच्छे से पढ़ना पड़ता है और ये नहीं कि बस ऊपर ऊपर सब चीज़ों को कवर कर लो। आपने देखा अभी ICAR IARI का एग्जामिनेशन कितना अच्छे लेवल पे आया है और मैंने आपको ये हमेशा ही बोला है कि मैथ का जो एग्जामिनेशन होगा आपका, मैथ्स का जो लेवल रहता है इन एग्जामिनेशंस में वो काफ़ी ज़्यादा रहता है। अगर उन्होंने आपको दो घंटे का टाइम दिया है, डेढ़ घंटे का टाइम दिया है, तो उसका मतलब है कि वो आपसे अगर एक ही सब्जेक्ट कैलकुलेटिव पूछ रहे हैं तो उसमें वो ऑफकोर्स जो क्वेश्चंस का लेवल है वो ज़्यादा रखेंगे।
तो ये चीज़ें होती हैं, है ना। तो उस तरीके के क्वेश्चंस को भी हम डिस्कस कर रहे होंगे। इवन अगर आप देखोगे इस बार का जो एसएससी सीजीएल का एग्जामिनेशन हुआ है उसमें भी आपका जो पे लेवल होता है वो सिक्स सेवन का ही रहता है मोस्टली जॉब्स का। तो एसएससी सीजीएल में इस बार जो प्री का एग्जामिनेशन था उसमें मैथ्स का लेवल इतना ज़्यादा कुछ खासा रहा नहीं। तो अभी तक के अगर मैं एग्जामिनेशंस की बात करूं 2022 में, तो मैथ का लेवल जिन एग्जामिनेशंस में अच्छा आया है उसमें सबसे पहला एग्जामिनेशन था ICAR का, जो आपका टेक्निकल असिस्टेंट का एग्जामिनेशन हुआ है, ठीक है। तो इसकी जो मैथमेटिक्स के क्वेश्चन पेपर्स है ना, वो मैं आपको खुद सॉल्व कराऊंगा। एक बार मुझे कमेंट करके भी बताना कि भाई चाहिए नहीं चाहिए, है ना, क्योंकि अगर आप लोग आप लोगों को अगर नीड होगी तभी कराऊंगा ऑफ कोर्स। तो ये चीज़ें हैं। और इसके अलावा जो अच्छे लेवल ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिले ICAR के अलावा वो देखे हैं एनवीएस में, है ना। एनवीएस का जो आपका एग्जामिनेशन हुआ अगेन वो एएसओ के लिए था, असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए, और आपका जीएसए, है ना, दो वैकेंसीज उसमें थी और बाकी तो कई सारी थी, बट जो मेन वैकेंसीज थी वो थी एएसओ और जेएसए के लिए। तो इसमें भी मैथ्स का लेवल काफ़ी अच्छा देखने को मिला। इवन अभी तक अगर 2022 की बात करें तो यही दो एग्जामिनेशंस हैं जिनमें मैथ अच्छे लेवल की देखने को मिली है। अगर हम एसएससी सीजीएल के अभी जो की आई है, देखो मैं आपको अभी 2022 के ओवरऑल जितने भी एग्जामिनेशन हुए हैं ना उनका पैटर्न बता रहा हूँ। तो सीजीएल की अगर आप बात करोगे इसमें रीजनिंग के क्वेश्चंस बहुत अच्छे आए हैं। तो मैं आपको जो रीजनिंग अगर इसमें पूछा जाता है, क्योंकि आपका जो असिस्टेंट का एग्जाम टीए का था, टेक्निकल असिस्टेंट टेक्नीशियन का था टी वन का, राइट, तो उसमें टी वन वाले में रीजनिंग नहीं पूछी गई थी। अगर इसमें अभी क्योंकि असिस्टेंट का है तो इसमें मुझे जहाँ तक लग रहा है रीजनिंग का रहेगा, तो जैसा भी रहता है तो रीजनिंग के लिए आपको सीजीएल के क्वेश्चंस को करना है। अगर पॉसिबल हो पाएगा तो मैं आपको रीजनिंग वगैरह करा दूंगा, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। बाकी आपको जीके के लिए, जीके तो देखो यार कोई भी एग्जामिनेशन हो, चाहे आप एनवीएस का उठा लो, चाहे ICAR का उठा लो, चाहे एसएससी सीजीएल का उठा लो। अभी मैंने आपको जीके PANACEA सीरीज चला रहा हूँ ना, जीके PANACEA सीरीज की अभी मैंने सिर्फ सिक्स क्लास ली है, उन सिक्स क्लास को आप करोगे ना फिर एसएससी सीजीएल के आंसर की को देखना, उसमें जो एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ वहीं से क्वेश्चंस आपको कुछ ना कुछ देखने को मिलेंगे। तो बात यह है कि अभी रिसेंट एग्जामिनेशन जो जो होते जा रहे हैं हमें उनकी जीके प्रिपेयर करनी है, ठीक है। तो ये कुछ बातें हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप स्टार्टिंग से चीज़ों को देख के चलोगे तो एट the end, जैसे मैंने देखा लास्ट टाइम पे क्या हुआ कि बच्चों ने ना मतलब उसी ऊपर ऊपर लेवल से तैयारी करी, क्योंकि सोचा कि टेंथ लेवल का है एग्जामिनेशन, और एग्जामिनेशन का जो लेवल आया है भाई क्या मतलब ICAR IARI ने टेक्नीशियन वन का जो पेपर लिया था वो देख के मतलब मज़े ही आ गया। तो ये चीज़ें हैं यार। अब I hope कि वैसी गलतियां आप लोग अब ना करो। और लास्ट टाइम तो मैं टाइम नहीं दे पाया था आपके टेक्नीशियन की वैकेंसी पे, बट इस बार जो है ICAR ASSISTANT पे हम लोग अच्छा खासी काम कर रहे होंगे। तो जो लोग अभी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करिए दो, उसमें तो कुछ बताने की ज़रूरत है नहीं। और बाकी की चीज़ें जो होती हैं लाइक शेयर वगैरह कर देना, एंड अगर कोई डाउट होता है वो कमेंट सेक्शन में डाल देना। डिटेल्ड जब नोटिफिकेशन आ जाएगी तो इसका syllabus क्या है, अगर P Y Q P Y Ps मिल जाते हैं वो भी करेंगे, और ये टेक्नीशियन टी वन वाली वैकेंसी के जो पेपर्स हुए हैं वो तो करेंगे ही करेंगे एनी how, ठीक है। ये सब चीज़ें हैं। और फिर बस यार इस सेशन को यहीं पे एंड करूँगा।
इसके अलावा क्या है कि जो करंट अफेयर्स वाला पार्ट है उस पर देखो अभी से ही काम करना आपको स्टार्ट करना पड़ेगा। इसका एग्जामिनेशन कभी भी हो, आपने देखा सीजीएल का एग्जामिनेशन हो गया, आईसीआर का हो गया, एनवीएस का हो गया, इनमें करंट अफेयर जो है वो काफ़ी पीछे का पूछ रहे हैं, है ना। अगर आप आईसीआर और एनवीएस का देखो उसमें सिक्स मंथ पीछे का पूछा है, और सीजीएल तो खैर एसएससी तो पता नहीं क्या ही पूछता है, तो उसने तो वन ईयर और दो साल तक का करंट अफेयर पूछा हुआ है। बाकी ये सब चीज़ें करेंगे। और देखो एक चीज़ आपको बिल्कुल नोट डाउन करके रखनी है, जो भी रिसेंट एग्जाम्स हो रहे हैं उनका अगर मैं सॉल्यूशन कराता हूँ तो वो आपको एनी हाउ देखने ही है, वही क्वेश्चंस रिपीट हो रहे हैं रिसेंट वाले, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बहुत अच्छे से माइंड में रखनी है कि रिसेंट वाले क्वेश्चंस मुझे एनी हाउ करने हैं। अभी कौन कौन से, जैसे अभी आपका सीजीएल की रिसेंटली आंसर कीज आउट हुई है तो वो आंसर कीज आपको लगानी ही लगानी है। आप पीछे के क्वेश्चंस को करो, अब आप दस साल पहले क्वेश्चंस को अगर अभी करोगे तो उसका कोई लॉजिक नहीं बनता, ठीक है। अगर आपको क्वेश्चंस करने हैं प्रीवियस ईयर के मैथ वगैरह के तो वो बस एक साल के कर लोगे वो भी इनफ है। बहुत सारे पेपर्स हुए हैं यार, अभी ट्वेंटी ट्वेंटी टू में ही आपकी ट्वेंटी वन शिफ्ट हुए हैं आपके सीजीएल के। अभी सीएचएसएल का एग्जामिनेशन होगा उसमें भी अराउंड ट्वेंटी प्लस शिफ्ट तो जाएंगी ही जाएगी, ठीक है। इससे पहले आपका सीजीएल का ट्वेंटी ट्वेंटी वाला जो ट्वेंटी वन में एग्जामिनेशन हुआ है उसकी भी ट्वेंटी वन शिफ्ट है। हर शिफ्ट में पच्चीस पच्चीस मैथ के क्वेश्चन है। तो मैथ्स का जो भी रिसेंट एग्जाम्स हुए हैं, एक एक करके रिसेंट एग्जाम, आईसीआर का आप उठा लो मैथ्स का पेपर, आईसीआर का तो मैं ही कराऊंगा, इसमें बहुत अच्छे क्वेश्चंस पूछे गए हैं मैथ्स के, ठीक है। और इवन जो एसएससी सीजीएल का मेन्स है जिनका, वो आईसीएआर के क्वेश्चंस को करके जाना, आई बात समझ में? तो बस यार एंड करूंगा अब, ठीक है। दोस्तों thank you so much, God bless you all, take care and bye bye. कोई भी अगर डाउट परेशानी होती है कमेंट करके बताना, और ये सेशन चाहिए नहीं चाहिए बताना, ठीक है। एंड करता हूँ, बाय बाय।